नमो नमः। आप सभी का आदर्श विद्या मंदिर माध्यमिक गांधीनगर यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत। आज हम संस्कृत विषय के अष्टमी कक्षा की रूचिरा पाठ्यपुस्तक का पहला पाठ सुभाषितानी पढ़ेंगे। सर्वप्रथम हम सुभाषितानी के अर्थ को समझेंगे। सुभाषित शब्द सु प्लस भाषित इन दो शब्दों के मेल से संपन्न होता है। सु का अर्थ है सुंदर और भाषित का अर्थ है वचन। इस प्रकार सुभाषित का अर्थ सुंदर वचन है। प्रस्तुत पाठ सूक्ति मंजरी, नीति शतकम, मनुस्मृति, शिशुपाल वधम, पंचतंत्रम से रोचक और विचारपरक श्लोकों को संग्रहित कर लिया गया है। पहला श्लोक इस प्रकार है। गुणा गुणज्ञेषु गुणा भवन्ति, ते निर्गुणं प्राप्य भवन्ति दोषाः, सुस्वादुतोया प्रभवन्ति नद्य, समुद्रमासाद्य भवन्त पिया। प्रस्तुत श्लोक का सरलार्थ इस प्रकार है कि गुणी व्यक्तियों में ही गुण गुण होते हैं, जैसे ही वो निर्गुण को गुण से रहित व्यक्ति को प्राप्त होते हैं तो वे दोष हो जाते हैं। इसको समुद्र और नदी के उदाहरण से समझाया गया है कि नदियाँ स्वादिष्ट जल को प्रवाहित करती हैं और जैसे ही वो समुद्र में पहुँचता है तो पीने योग्य नहीं रहता। गुणगेशु गुणी व्यक्तियों में गुणा गुण गुणा भवंती गुण गुण होते हैं, ते वे निर्गुणम गुण से रहित व्यक्ति को प्राप्य प्राप्त कर दोषा भवंती दोष हो जाते हैं। जिस प्रकार नद्य नदियाँ सुस्वादुतोया स्वादिष्ट तोया जल को प्रभवंती प्रवाहित करती हैं, जैसे ही वह जल समुद्र मासाद्य समुद्र में पहुंचता है तो अपया भवंती पीने योग्य नहीं होता। दूसरा श्लोक इस प्रकार है, साहित्य संगीत कला विहीनः साक्षात पशुः पुच्छ विषाणहीन तृणं न खादनपि जीवमानः तद्भागधेयं परम पशुनाम। प्रस्तुत श्लोक का सरलार्थ इस प्रकार है कि जिस व्यक्ति के पास न साहित्य है, न संगीत है, न कला है, ऐसा व्यक्ति पूछ आदि से रहित होता हुआ भी साक्षात पशु ही है और वह तिनकों को नहीं खाता, यह तो पशुओं का श्रेष्ठ सौभाग्य है। साहित्य संगीत कला विहीन साक्षात पशु पुच्छ विषाणहीन। साहित्य संगीत और कला से रहित, पुच्छ विषाणहीन पूछ आदि से रहित व्यक्ति साक्षात पशु साक्षात पशु ही है। मतलब ऐसा व्यक्ति पशु के समान ही है। तृणम न खादनपि, वह तिनकों को नहीं खाता, तिनकों को न खाते हुए भी जीवमाना जीवित रहता है।
परमं पशुमान, तत् परमं पशुमान, तत् यह तो पशुनाम पशुओं का परमं श्रेष्ठ भागधेयम सौभाग्य है। तीसरा श्लोक इस प्रकार है। लुब्धस्य नश्यति यशः, पिशुनस्य मैत्री, नष्टक्रियस्य कुलमर्थ परस्य धर्म, विद्याफलम व्यसनिन कृपणस्य सौख्यम, राज्य प्रमत्त सचिवस्य नराधिपस्य। तीसरे श्लोक में ऐसे कर्मों को बताया गया है जिनसे व्यक्ति का नाश हो जाता है। ऐसे कौन से कर्म हैं? लुब्धस्य यशः, लोभी व्यक्ति का यश, पिशुनस्य मैत्री, चुगलखोर व्यक्ति की मित्रता। लुब्धस्य यशः, लोभी व्यक्ति का यश, पिशुनस्य मैत्री, चुगलखोर व्यक्ति की मित्रता, नष्ट क्रियस्य कुलम अर्थपरस्य धर्म। नष्ट क्रियस्य कुल, नष्ट क्रियस्य कुल, कर्महीन व्यक्ति का कुल, कर्महीन व्यक्ति का कुल, अर्थपरस्य धर्म, स्वार्थी का धर्म, स्वार्थी का धर्म। विद्या फलम व्यसनिना, बुरी आदतों से युक्त व्यक्ति की विद्या का फल। कृपणस्य सौख्यम, कंजूस व्यक्तियों का सुख। व्यसनिना, बुरी आदतों वाले व्यक्ति की विद्या फलम, विद्या का फल। कृपणस्य सौख्यम, कंजूस व्यक्ति का सुख। सचिवस्य प्रमत, प्रमत आलसी सचिवस्य मंत्रियों के, नराधिपस्य राजा का राज्यम, राज्यम। प्रमत आलसी सचिवस्य मंत्रियों के, नराधिपस्य राजा का राज्य नश्यति, नष्ट हो जाता है। ये जितने भी बताए हैं ऐसे व्यक्तियों का, ऐसे जिस जितने भी व्यक्ति हैं ऐसे व्यक्तियों का कर्म क्या हो जाता है? नष्ट हो जाता है। चलिए चौथा श्लोक इस प्रकार है। पीत्वा रसम तु कटुकम मधुरम समानम माधुर्यमेव जनयेन्म मधुमक्षिकासौ संतस्तथैव समसज्जन दुर्जनानां श्रुत्वा वचः मधुर सूक्तरसम सृजन्ते। प्रस्तुत श्लोक का सरलार्थ इस प्रकार है कि इसमें सज्जन पुरुषों के स्वभाव को बताया गया है। असौ मक्षिकाम, यह मधुमक्खी, कटुकम मधुरम समानम, कटुकम कड़वे, मधुरम मधुर, रसम रस को समान पित्वा, समान रूप से पीकर भी माधुर्यमेव जनयेन्न, मधुरता को ही, शहद को ही जनयेत उत्पन्न करती है। असौ मक्षिकाम, यह मधुमक्खी, कटुकम कड़वे, मधुरम समानम, कड़वे और मधुर रसम पित्वा, रस को समानम पित्वा, समान रूप से पीकर माधुर्य शहद को ही जनयेत उत्पन्न करती है। तथैव उसी प्रकार दुर्जनानाम, उसी प्रकार दुर्जन व्यक्ति, उसी प्रकार संत सज्जन व्यक्ति दुर्जनानाम, दुर्जन व्यक्ति के वचः श्रुत्वा वचनों को सुनकर भी सम सज्जन सज्जनों के समान मधुर सुक्त रसम, मधुर सुक्तियों के रस को ही सृजनंती उत्पन्न करते हैं, मतलब वो अपना स्वभाव नहीं बदलते। पांचवा श्लोक इस प्रकार है। विहाय पौरुषम यो ही देव अवलंबते प्रसाद सिंहवत तस्य मूर्धिनम तिष्ठन्ति वायसः। यो जो व्यक्ति, इसमें पुरुषार्थ कर्म के महत्व को बताया गया है, जो व्यक्ति पौरुषम पराक्रम या कर्म को, जो व्यक्ति पौरुषम पराक्रम को परिश्रम को छोड़कर देवे अवलंबते भाग्य का सहारा लेता है, वह व्यक्ति प्रसाद सिंहवत महल के सिंह के समान तस्य मूर्धिना उसके मस्तक पर, मूर्धिना उसके मस्तक पर वायसः तिष्ठन्ति कौवे ही बैठते हैं। जो व्यक्ति भाग्य के सहारे बैठा रहता है वह व्यक्ति महल के सिंह के समान उसके सर पर, महल के सिंह के समान उसके सर पर वायसा तिष्ठन्ति कौवे ही बैठते हैं। छठा, पुष्प पत्र फलश्छाया मूल वल्कल दारु भी धन्या महिरुहा येषां विमुखम यान्ति नार्थिनम। इसमें वृक्ष के महत्व को बताया गया है। वृक्ष के महत्व को बताते हुए कहते हैं कि धन्या महिर महा, दूसरी लाइन की पंक्ति, महिरुहा वृक्ष धन्या धन्य है, वृक्ष धन्य है जो पुष्प फूल पत्रम पत्ते फल फल छाया छाया मूल जड़ वलकल छाल दारू भी और लकड़ी आदि को, लकड़ी आदि से विमुखम यान्ति नार्थिन, कोई भी व्यक्ति विमुख नहीं होता। वह वृक्ष धन्य है जिनसे जिन जिनसे पुष्प फूल पत्ते फल छाया जड़ और वलकल छाल दारू भी लकड़ियों से विमुखम यान्ति नार्थिन, कोई भी यात्री कोई भी व्यक्ति विमुख यान्ति विमुख नहीं होता है। वृक्ष के महत्व को बताया गया है कि वृक्ष किस प्रकार व्यक्तियों की हर प्रकार से सहायता करते हैं। अंतिम श्लोक, सातवां श्लोक इस प्रकार है। ही निश्चय ही आदामेव विपदाम प्रारंभ में ही विपदाम विपत्तियों के बारे में प्रतिक्रिया चिंतनिया विचार कर लेना चाहिए। प्रारंभ में ही विपत्तियों के बारे में विचार कर लेना चाहिए, अर्थात प्रारंभ में ही हमें विपत्तियों का प्रारंभ होने से पहले ही हमें उनका उपाय सोच लेना चाहिए, क्योंकि गृहे घर में वही ना आग लग जाने पर कूप खननम कुएँ खोद खोदने का न युक्तम कोई प्रयोजन नहीं है। घर में आग लगने पर कुएँ खोदने से क्या लाभ? निश्चय ही मन, मनुष्य को प्रारंभ में ही विपत्तियों पर विचार कर लेना चाहिए, क्योंकि गृह घर में वहीना आग लगने पर कुएँ खोदने से क्या लाभ? नमो नमः।